हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। NCERT यानी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद से vacancy जारी की गई है। इस वीडियो में हम 11 नए विज्ञापन की बात करेंगे जहां से एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है। अलग-अलग पोस्ट हैं, क्वालिफिकेशन भी अलग-अलग कही गई है। उम्र सीमा की अगर हम बात करें तो सभी में जो है 45 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। कोई परीक्षा नहीं है, कोई फीस नहीं लग रही है आवेदन के समय। सैलरी अधिकतम जो है 75000 जो है इसमें आप लोगों को मिलेगी। तो चलिए देख लेते हैं, अलग-अलग जो है पोस्ट हैं, तो आप लोगों को बारीकी से जो है विज्ञापन देखना होगा जिसमें भी आप अप्लाई करेंगे। नोटिफिकेशन चेक करने के लिए आवेदन कैसे करेंगे, सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद, National Council of Educational Research and Training, NCERT की फुल फॉर्म है। आप सभी ने जो है किताबें भी जो है वो पढ़ी हैं NCERT की। तो यहाँ पर जो है अनाउंसमेंट सेक्शन आपको नजर आएगा, इसमें है वैकेंसीज, इस पर जो है क्लिक कर लेंगे तो vacancy आपको यही मिलेगी। नॉन एकेडमिक प्रोजेक्ट स्टाफ, तो अलग-अलग प्रोजेक्ट हैं जिसमें vacancy है। प्रोजेक्ट स्टाफ पर ही जो है क्लिक करके आपको यहाँ नजर आ जाएंगे। लगभग 11 विज्ञापन है। जैसे कि यहाँ हम देख सकते हैं अपॉइंटमेंट ऑफ वेरियस पोस्ट, बहुत सारी post CIET NCERT under the project translation of NCERT content. NCERT का जो कंटेंट है तो 22 भाषाओं में जो है ट्रांसलेट करना है, यानी इंग्लिश टू ट्रांसलेट करना है 22 भाषाओं में। तो ये एक अलग प्रोजेक्ट है। दूसरा प्रोजेक्ट आप देखें, appointment of various post in CIET NCERT under the project Nishtha, Nishtha के नाम से है प्रोजेक्ट। नेक्स्ट जो है स्वयं, स्वयं के नाम से प्रोजेक्ट है। उसके बाद जो है NCERT की तरफ से प्रोजेक्ट है किताब एक पढ़े अनेक, किताब एक, एक है या एक पढ़े अनेक, ठीक है। उसके बाद जो है अगला प्रोजेक्ट है Diksha one nation one platform. और नेक्स्ट आप देखें प्रोजेक्ट है capacity building for transforming teachers into digital teacher. तो अलग-अलग पोस्ट हैं, सभी विज्ञापन अलग-अलग ही जो है वो चेक करने पड़ेंगे। उसके बाद जो है senior research fellow S R F at D E double S N C E R T, ठीक है। नेक्स्ट जो है डी टी ई और, और भी है, तो एक एक करके जो है वो सभी देख लेते हैं। आप आवेदन जो है वो कैसे करेंगे, समझें सारे प्रोसेस को। आवेदन जो है वो कब तक करना है, परीक्षा नहीं है, केवल इंटरव्यू रहेगा। तो ये जितने भी विज्ञापन हैं 22 अप्रैल 2024 को जारी किए गए हैं और कुछ जो है 23 अप्रैल को जारी किए गए हैं।
इस तरीके से, ठीक है। अब चेक कर लेते हैं, अलग-अलग पोस्ट हैं तो क्वालिफिकेशन भी अलग-अलग है, पेशेंस बना के रखना है। कहीं पर जो है हायर क्वालिफिकेशन है तो कहीं पर केवल मास्टर डिग्री है, कहीं पर बैचलर डिग्री है। सबसे पहला जो विज्ञापन है 22 अप्रैल 2024 का ही, post under the project translation of NCERT content in 22 language. 22 भाषाओं में NCERT कंटेंट को जो है ट्रांसलेशन करना है। इसमें पोस्ट का नाम है एकेडमिक कंसल्टेंट। तीन vacancy है हर एक सब्जेक्ट की, इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू। आपका सब्जेक्ट इसमें नहीं है, आगे देखते रहें। साठ हजार पर मंथ जो है सैलरी है, केवल इंटरव्यू है 10 मई 2024 को। इंटरव्यू के समय सीधे पहुंचना है। पोस्ट ग्रेजुएशन आपका रेलिवेंट सब्जेक्ट में होना चाहिए, इन तीनों सब्जेक्ट में से किसी में 55% मार्क्स के साथ में। नेट, सेट, स्लेट आपका क्वालिफाई है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में इसमें अनुभव भी मांगा गया है, इस फील्ड में तीन साल का जो है आपका काम करने का अनुभव रहा हो। अगर आपने टीचिंग लाइन में टीचर एजुकेशन स्कूल में भी जो है इस सब्जेक्ट को आपने पढ़ाया है तीन साल, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। 45 वर्ष जो है इसमें उम्र सीमा रखी गई है। जो रिटायर्ड, इसमें रिटायर्ड जो, जो पर्सन रहे हैं तो उनकी 70 साल तक उम्र है। उसके बाद बाइलिंगुअल ट्रांसलेटर जिसमें 23 पोस्ट हैं, जिसमें इंग्लिश टू आसामीज लैंग्वेज में बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़ा, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, इसमें ट्रांसलेट करना होगा। सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, ठीक है। तो ये 23 पोस्ट हैं। इसमें मास्टर डिग्री आपका सब्जेक्ट में हो, आठवीं अनुसूची में जितनी 22 भाषाएं हैं उसमें आपने मास्टर डिग्री किया हो, 55% मार्क्स के साथ में। English as a subject at graduation level, ये थोड़ा है कि आपने ग्रेजुएशन लेवल में इंग्लिश जरूर पढ़ी हो सब्जेक्ट के तौर पे, और आपके पास जो है गुड टाइपिंग स्किल, अच्छी जो है टाइपिंग स्किल हो, कोई डिप्लोमा या डिग्री नहीं मांगा गया है टाइपिंग में, बस जो है आपकी जो भाषा होगी जिसमें ट्रांसलेशन करना होगा उसमें जो है आपकी टाइपिंग स्किल अच्छी हो, इंग्लिश आपने ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ी हो और मास्टर डिग्री। इसमें भी उम्र सीमा 45 वर्ष है, तीस हजार पर मंथ जो है सैलरी है, 13 मई 2024 जो है इसमें इंटरव्यू की date है।
तो ध्यान रखें, सभी में समान नहीं है, सैलरी भी अलग है, इंटरव्यू की date भी अलग है, क्वालिफिकेशन सारी चीजें चेंज मिलेंगी। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो जेपीएफ जिसमें चार पोस्ट हैं, English, Hindi, Urdu and other जो कि आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएँ हैं उनमें से। मास्टर डिग्री पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ में, जिनके पास नेट क्लियर नहीं है, नेट क्वालिफाई नहीं है तो उनको ट्वेंटी नाइन थाउजेंड सैलरी, जिनका नेट क्वालिफाई है तो थर्टी वन थाउजेंड सैलरी। इसमें उम्र सीमा चालीस वर्ष है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो है एज रिलैक्सेशन बिल्कुल मिलेगा। इस नोटिफिकेशन में लिखा है कि जो फिक्स्ड date है, जैसे ग्यारह मई दो हज़ार चौबीस जो है इसकी date है, और जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की तेरह मई को बाइलिंगुअल ट्रांसलेटर की है, दस मई को एकेडमिक कंसल्टेंट की है। काफी vacancy है जैसा आपने देखा। तो इसमें जो है आपको फिक्स्ड date पर जो है पहुँचना है नौ बजे। कहाँ पहुँचना है? तो एड्रेस है इसमें section officer, planning and research division, room number two four two, CIET second floor, Chacha Nehru Bhawan, CIET NCERT New Delhi. Job भी जो है न्यू दिल्ली में ही आपकी होगी। तो इसमें क्या करना है, with copies of original certificate and testimonials for verification. तो आपको सीधे पहुँचना है आ, सही समय पर, नौ बजे पहुँचना है। अपने जितने भी डॉक्यूमेंट है सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। ये जो vacancy है, these post are purely temporary and post में increase decrease as per need. इनको जो भी जरूरत होगी उसके अकॉर्डिंग जो है जो पोस्ट है उनको बढ़ा भी सकते हैं। अब घटाते तो नहीं है, बढ़ाते ही हैं। और ये जो है टेम्परेरी रहेगी। तो ये काम के ऊपर है। प्रोजेक्ट जैसा आप सभी जानते हैं प्रोजेक्ट होता है तो प्रोजेक्ट जो है वो जैसे ही complete होता है उसके बाद जो है नेक्स्ट प्रोजेक्ट होते हैं तो उसमें आप जा सकते हैं। एक बार जो है अगर आप इसमें एंट्री कर जाते हैं तो बहुत सारे प्रोजेक्ट में आप लोगों को काम करने का जो है वो मौका मिल जाता है, ये भी आप ध्यान में रखें। उसके बाद जो है एक और vacancy निष्ठा, निष्ठा प्रोजेक्ट जो है इसे देख लेते हैं, बाईस अप्रैल दो हज़ार चौबीस का ही है। और इसमें जो है सीनियर टेक्निकल कंसल्टेंट की दो vacancy है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड सैलरी है, आठ मई दो हज़ार चौबीस इंटरव्यू की date है। क्वालिफिकेशन में जो है वो मास्टर डिग्री आपका कंप्यूटर से संबंधित होना चाहिए पचपन परसेंट मार्क्स के साथ में, जैसे master in computer science, master in computer applications, master in information technology, और उसके बाद जो है कंप्यूटर इंजीनियरिंग अगर किया है तो उसके साथ में bachelor degree in computer science, computer application वाले अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अनुभव भी जो है वो आप लोगों का पाँच साल का इसमें मांग रहे हैं।
इस फील्ड में काम करने का। 45 साल जो है इसमें उम्र सीमा है। नेक्स्ट जो है एकेडमिक कंसल्टेंट की जो vacancy है तो इसमें हायर क्वालिफिकेशन है, 11 पोस्ट हैं। इंग्लिश एजुकेशन की दो हैं, साइंस एजुकेशन की दो हैं, मैथमेटिक्स एजुकेशन में दो हैं, सोशल साइंस की चार, सोशल साइंस की चार नहीं एक vacancy है, कंप्यूटर एजुकेशन आईसीटी की एक है, हिंदी एजुकेशन की दो है, उर्दू एजुकेशन की एक है। क्वालिफिकेशन तो इसमें हाई हायर है, जैसे कि मास्टर डिग्री आपका सब्जेक्ट में हो और साथ में जो है वो एम एड, एम एड आपकी 55% मार्क्स के साथ में, नेट सेट या स्लेट भी जो है वो क्वालिफाई हो, ठीक है। साथ में जो है वो अनुभव भी मांग रहे हैं तीन साल का, एजुकेशन प्रोजेक्ट में आपने पहले कभी काम किया हो या स्कूल में काम किया हो। date ऑफ इंटरव्यू है 10 मई 2024, 45 वर्ष ही जो है इसमें उम्र सीमा है। तो ये बहुत सारी vacancy है, इसमें नीचे ही आप लोगों को मिल जाएगा कि आप लोगों को डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए जो है वो किस जगह पहुँचना है। Section officer planning and research division, room number 242, CIET second floor, Chacha Nehru Bhawan, CIET NCERT new Delhi 110016। तो अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनकी फोटोकॉपी इसके साथ में जो है आपको उपस्थित होना है समय पर, ठीक है। date और टाइम जो है वो बता दी है। उसके बाद जो ये अगली जो vacancy है, the department of education in social science, तो ये जो प्रोजेक्ट है project staff position under Samagra Shiksha of NCERT, इसमें जो है one post of senior consultant 12 महीने के लिए, post graduation, graduation in economics या सोशल साइंस में, और पाँच साल का जो है अनुभव आपका होना चाहिए। इसमें 75,000 सैलरी रहेगी। इंटरव्यू की date 29 अप्रैल है और जगह है DESS conference room, third floor, Janaki Ammal block, NCERT, Shri Aurobindo Marg, new Delhi 16। ध्यान में रखना है, अलग-अलग जगह पर ही जो है इंटरव्यू कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। वन पोस्ट जो है कंसल्टेंट की जो है 12 मंथ के लिए, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन इकोनॉमिक्स में, सोशल साइंस में या फिर भाषा संस्कृत या हिंदी में, और तीन साल का जो है वो अनुभव है, कहीं पर भी जो है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में आपने रिसर्च प्रोजेक्ट किया है, इवन आपने पढ़ाया भी है तो भी आप एलिजिबल हैं यहाँ पर। 45 वर्ष जो है वो उम्र है, साठ हजार सैलरी है और 29 अप्रैल को ही जो है जो ऊपर एड्रेस है इसी में इसका भी इंटरव्यू होगा। तो इस वीडियो में तीन नोटिफिकेशन को हम कवर कर चुके हैं। एक तो समग्र शिक्षा ऑफ NCERT जो प्रोजेक्ट स्टाफ है, दूसरा हमने NCERT कंटेंट 22 भाषाओं में ये वाला प्रोजेक्ट, तीसरा हमने निष्ठा वाला कवर किया। नेक्स्ट वीडियो में बाकी जो नोटिफिकेशन है उसे मैं कवर कर दूंगी। क्वालिफिकेशन सभी में अलग है, सैलरी सभी में अलग है और पोस्ट भी अलग-अलग है। ठीक है, तो सभी को देखना होगा। आवेदन कैसे करें तो आपको बता दिया है, date बता दी है, समय बता दिया है और एड्रेस। बस आप लोगों को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनकी फोटोकॉपी के साथ में वहां उपस्थित होना है इंटरव्यू के लिए। परीक्षा नहीं है, कोई फीस नहीं देनी है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.